Hello guys, welcome back to my channel. यदि आप है Bihar board matric sent up परीक्षा के स्टूडेंट और आप लोग का एग्जामिनेशन है 15 नवंबर से, यानी आने वाला जो 15 नवंबर है उस तारीख से, तो मैं आप लोगों के लिए इस वीडियो में लेकर के आ चुका हूं कि किस तरह से आप लोग इसका सारा क्वेश्चंस को आप इसके आ, एक वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं और वहीं से आप लोग का सारा क्वेश्चन आंसर सब कुछ मिल जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग चलेंगे उस वेबसाइट पे। हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे गूगल ब्राउज़र या क्रोम ब्राउज़र, कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है और उसके बाद लिखना है आपको Acis classes dot com. उसके बाद इसको सर्च कर लेना है और यहाँ पे ये आपका इस तरह से खुल जाएगा। उसके बाद आप लोग को आना है क्लास, यहाँ पे आप लोग को क्लास टेंथ वाले पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करिएगा तो सबसे ऊपर में ही आप लोग को मिल जाएगा यहाँ पे post Bihar board matric sent up परीक्षा 2022-23। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे आपको इसमें रीड मोड पे ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसको जो है नीचे की तरफ आ जाना है। अभी हमने यहाँ पर जो है गणित का पेपर अपलोड नहीं किया है, इसलिए यहाँ पे जो है ये ब्लैंक चल रहा है। आप लोग को नीचे की तरफ आना है। अभी आप लोग को मिल जाएगा हिंदी, English, उर्दू और साइंस का सारा क्वेश्चन और आंसर उसका आप लोग को मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नीचे की तरफ, और यहाँ से आप लोग देख सकते हैं हिंदी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बाकी जो सब्जेक्ट जो भी बचा हुआ है वो आप लोग का बहुत जल्द ही यहाँ पे अपलोड होने वाला है। ठीक है, जिसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का अगर आप लोग बात करिएगा तो इस बार आपको हंड्रेड क्वेश्चन पूछा गया है, हंड्रेड क्वेश्चन पूछा गया है जिसमें से आपको फिफ्टी का आंसर करना है और पचास क्वेश्चन आप लोग के लिए यहाँ पे जो है एक्स्ट्रा में रखा गया है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जैसे यहाँ पे है आप लोग का आ, वन का, वो आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ पे है वन का, यहाँ पे लगा हुआ है डी, उसके बाद है, उसके बाद टू का ए है आपका, इस तरह से आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद थ्री का ए है, फोर का ए है, फाइव का सी है, सिक्स का डी है, सेवन का ए, एट का बी, नाइन का सी, टेन का डी। आप यहाँ पे देखिएगा तो इसका पूरा हंड्रेड का हंड्रेड आप लोग को यहाँ पे करा दिया गया है। आप लोग यहाँ से आसानी से लिख लेंगे, सेम क्वेश्चन पैटर्न में आप लोग का रहने वाला है। और साथ ही यहाँ पे आपको अगर सब्जेक्टिव क्वेश्चंस डाउनलोड करना है तो यहाँ पे आपको उसका भी यहाँ पे लिंक मिला हुआ है, इस पर आप लोग क्लिक कर करके आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही आप लोग को यहाँ पे टेलीग्राम चैनल का मेरा लिंक दिया गया है, जहाँ पे आप लोग को सारा अपडेट वहीं पे सबसे पहले मिलने वाला है, तो वहाँ पे आप लोग जा कर के उसको ज्वाइन कर लेंगे। उसके बाद व्हाट्सएप ग्रुप से भी आप लोग जुड़ सकते हैं, वहाँ पे भी आप लोग को जानकारी दी जाती है। उसके बाद बात करेंगे English की, तो English के भी सभी हंड्रेड क्वेश्चंस का जो है यहाँ पे आंसर अपडेट कर दिया गया है, आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप लोग इसके भी आप लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चंस डाउनलोड डाउनलोड पे क्लिक कर करके आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद बात करें उर्दू की, तो उर्दू का भी यहाँ पे जो है आप लोग का यहाँ पे डाला जा चुका है और यहाँ से आप लोग इसको आराम से आकर के देख सकते हैं। और नीचे की तरफ जब हम लोग आएंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नॉन हिंदी का, तो नॉन हिंदी का भी अपडेट नहीं किया गया है। नीचे की तरफ और बढ़िएगा तो यहाँ पे आप लोग को मिल जाएगा साइंस। तो साइंस का यहाँ पे आप लोग का साइंस में आप लोग को क्वेश्चन जो पूछा गया है वो क्वेश्चन पूछा गया है अस्सी, अस्सी क्वेश्चंस में से आप लोग को चालीस क्वेश्चंस का आंसर करना है। तो यहाँ पे आपको अस्सी के अस्सी क्वेश्चंस का आंसर मिल जाएगा, यहाँ से आप लोग लिख लेंगे और इसी तरह से आप लोग जा कर के वहाँ पे एग्जामिनेशन में लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे भी इसका जो है, अ, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस का अपडेट किया जा चुका है, इसको भी आप लोग जा कर के देख सकते हैं। तो इस तरह से आपके लिए यही थोड़ा सा सोचना था, सूचना था कि आप लोग यहाँ से जा कर के आसानी से पेपर को डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching, bye bye.